जब तक सुप्रीम कोर्ट अपना डिसीजन जारी नहीं कर देती है दोबारा से इसका रिव्यू डिसीजन, तब तक ये मामला अब अटका हुआ रहने वाला है। अगर रिजल्ट बीपीएससी देती भी है तो नाइन टेंथ अलेवन ट्वेल्थ का रिजल्ट जारी कर देगी और वन टू फाइव का रिजल्ट तब तक लंबित रहेगा जब तक सुप्रीम कोर्ट अपना डिसीजन। अगर ये बात बिहार सरकार खुद कहती तो बच्चों में निगेटिव पॉइंट जा सकता था अभ्यर्थी में कि अगर ऐसा ही था तो मेरा एग्जाम आप क्यों लिए, उसके पहले ही चूंकि गाइडलाइन आ चुका था तो निश्चित रूप से हमको इस एग्जाम से वंचित रखा जाना चाहिए था।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन अगर यही बात सुप्रीम कोर्ट अगर कह देती है तो मैं भी बिहार सरकार इस चीज से बच जाएगी।
हम्म।
मूल बातें यही है कि अपने से ना कह, कहवा करके हम सुप्रीम कोर्ट से कहलवाना चाहते हैं।
हम्म।
डिसीजन अगर बदल जाए तो इससे बेहतर क्या होगा।
हम्म।
लेकिन हमको लगता है कि 99% की इसमें निगेटिव। बीएड अभ्यर्थी एक तरीके से माइंड मेकअप कर चुके थे कि लगता है कि अब हम लोग इस दौर से बाहर हैं और अब वन टू फाइव वाले डीएलएड अभ्यर्थी भी अब, अब दिमाग में सेट कर लिए थे कि अब हमारा बल्ले बल्ले है।
हम्म। हम्म।
शिक्षा विभाग के तरफ से अपर मुख्य सचिव शिक्षा आप kk pathak साहब आप देखे होंगे कि इसमें हाई कोर्ट से 22 सितंबर को इस मामले में डिसीजन लेना चाहे या सलाह लेना चाहे कि आखिर इन बीएड अभ्यर्थियों को के संदर्भ में क्या किया जाए, सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन ये है। अब सवाल ये उठता है कि सुप्रीम कोर्ट क्या अपने डिसीजन को रिव्यू करेगी या ये मामला कहीं ना कहीं आ, इस पूरे प्रकरण को उलझाने का तो कहीं सरकार का नहीं है या सहानुभूति बटोरने का तो नहीं है।
जी सर।
अगर थोड़ा दस परसेंट भी आशा की किरण आपको दिख जाती है तो नब्बे परसेंट होप बढ़ जाता है।
हम्म।
तो ये अभी बी बीएड अभ्यर्थियों के साथ ये हो गया है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Thebihartop, मैं हूं आदेशपुरी। बिहार में शिक्षक बहाली पर एक बड़ा संकट जो है वो मंडरा रहा है, पेच लगने की संभावना है। आपको बता दें कि वर्ग एक से पांच में शिक्षक बनने के लिए सुप्रीम कोर्ट का जो गाइडलाइन आया था, जो फैसला आया था, जिसमें यह साफ कहा गया था कि बीएड डिग्रीधारी जो है वो क्लास एक से पांच तक शिक्षक नहीं बन सकते हैं। उसी को लेकर एक नया इम्प्रूवमेंट हुआ है। बिहार सरकार के तरफ से सुप्रीम कोर्ट में slp दायर किया गया है और क्या इसका उद्देश्य है और क्या इसका परिणाम होगा और फिलहाल शिक्षक बहाली क्या कानूनी पेच में फंसते हुए नजर आती है। हमारे साथ हैं नवीन सर, इनसे जानेंगे। सर, मामला क्या है सर, जिसको बताते हैं जरा सर।
एक्चुअली में ये मामला की शुरुआत तो ग्यारह अगस्त से ही समझिए कि प्रारंभ है, जब सुप्रीम कोर्ट ये डिसीजन दी बीएड वालों के संदर्भ में।
हम्म।
हालांकि ये मामला आपका राजस्थान और छत्तीस छत्तीसगढ़ से रिलेटेड था, लेकिन बाद में चूंकि ये सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन है तो संपूर्ण भारत में ये लागू होता है। हालांकि बाद में देखा जाए तो एनसीटीई ही अपनी बातों को बाद में क्लियर की कि नहीं, जो सुप्रीम कोर्ट डिसीजन दी है अंतिम रूप से सभी राज्य सरकारों को उसका पालन करनी चाहिए। एक तरीके से एनसीटीई का यही गाइडलाइन रहा।
हम्म।
लेकिन उसके बावजूद अभी आप देखेंगे कि इधर घटनाक्रम में थोड़ा सा परिवर्तन हुआ। धीरे धीरे करके बीएड अभ्यर्थी, चूंकि तीन लाख नब्बे हजार बीएड अभ्यर्थी और तीन लाख अस्सी हजार डीएलएड अभ्यर्थी अभ्यर्थी इस वन टू फाइव के एग्जाम में बिहार में शामिल हुए थे। अगर देखा जाए तो लगभग दोनों का इक्वल परसेंटेज दस हजार का ऊपर नीचे था था।
हम्म।
तो जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया, जिस तरीके से मामले में उतार चढ़ाव हुआ, तो धीरे धीरे करके लगता है कि बीएड अभ्यर्थी एक तरीके से माइंड मेकअप कर चुके थे कि लगता है कि अब हम लोग इस दौर से बाहर हैं और अब वन टू फाइव वाले डीएलएड अभ्यर्थी भी अब, अब दिमाग में सेट कर लिए थे कि अब हमारा बल्ले बल्ले है।
हम्म। हम्म।
लेकिन इतने में ही अब बिहार सरकार चूंकि बीपीएससी क्लियर नहीं कर रही थी इस मामले को, वो पूरी तरीके से शिक्षा विभाग पे डाल दिया कि फाइनल डिसीजन शिक्षा विभाग लेगी आखिर में कि आखिर इन बीएड अभ्यर्थियों का क्या किया जाए।
हम्म। हम्म।
तो एक तरीके से बीपीएससी ये बात भी क्लियर कर दी थी बीपीएससी कि इसमें बीएड वाले अभ्यर्थी को हम साइड रख करके हम रिजल्ट जारी करेंगे। इस तरह का मोटा मोटी ये डिसीजन था यहाँ पर।
हम्म। हम्म।
लेकिन चूंकि शिक्षा विभाग को फाइनली ये बिहार सरकार के शिक्षा विभाग को ये फाइनली डिसीजन लेना था, तो बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के तरफ से अपर मुख्य सचिव शिक्षा आप kk pathak साहब, आप देखे होंगे कि इसमें हाई कोर्ट से 22 सितंबर को इस मामले में डिसीजन लेना चाहे या सलाह लेना चाहे कि आखिर इन बीएड अभ्यर्थियों को के संदर्भ में क्या किया जाए, सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन ये है। तो हमको लगता है कि ये हाई कोर्ट पूरी तरीके से इस मामले को खारिज कर दी कि सुप्रीम कोर्ट जो डिसीजन दी, दी है वही अंतिम रूप से मान्य है।
हम्म।
फिर 25 सितंबर को माननीय kk pathak साहब इस मामले को लेकर के सुप्रीम कोर्ट इसी गाइडलाइन के लिए आगे बढ़े कि सुप्रीम कोर्ट इसके डिसीजन में हो सकता है कि बदलाव करे, चूंकि यहाँ का सारा प्रोसेस पहले से चल रहा था और एग्जाम डिसीजन लेने के पहले हो चुकी थी।
हम्म। हम्म।
तो इसी संदर्भ में अब सवाल ये उठता है कि सुप्रीम कोर्ट क्या अपने डिसीजन को रिव्यू करेगी या ये मामला कहीं ना कहीं आ, इस पूरे प्रकरण को उलझाने का तो कहीं सरकार का नहीं है या सहानुभूति बटोरने का तो नहीं है, बहुत बातें इसमें हो सकती है।
हम्म। जी सर।
लेकिन ये बात तो तय है कि अब इस प्रकरण के कारण जब तक सुप्रीम कोर्ट अपना डिसीजन जारी नहीं कर देती है दोबारा से इसका रिव्यू डिसीजन, तब तक ये मामला अब अटका हुआ रहने वाला है। अगर रिजल्ट बीपीएससी देती भी है तो नाइन टेंथ अलेवन ट्वेल्थ का रिजल्ट जारी कर देगी और वन टू फाइव का रिजल्ट तब तक लंबित रहेगा जब तक सुप्रीम कोर्ट अपना डिसीजन नहीं फिर दोबारा दोहरा देती है।
सर, संभावना क्या लगता है? जैसे कि जो हाई कोर्ट का जजमेंट है उसमें यह कहा गया है कि ग्यारह अगस्त के फैसले के बाद तीन जजों की बेंच ने फिर से रिव्यू किया और उसमें बिहार चूंकि पार्टी नहीं था, लेकिन इनको ये कहा गया कि जैसा फैसला ग्यारह अगस्त को दिया गया है उसी के हिसाब से बिहार को भी पालन करना होगा। उसके बावजूद भी ये हाई कोर्ट गए, फिर से सुप्रीम कोर्ट गए। सर क्या संभावना आपको क्या लगता है कि आखिर कौन से आधार पर गए होंगे जिससे सुप्रीम कोर्ट जो है विचार करने को तैयार हो जाएगी?
एक्चुअली में अगर दूसरे इसके पहलू को देखेंगे तो होता क्या है कि अगर आप किसी मामले का शिकार हो रहे हैं, अगर थोड़ा दस परसेंट भी आशा की किरण आपको दिख जाती है तो नब्बे परसेंट होप बढ़ जाता है।
हम्म, हम्म,
तो ये अभी बी बीएड अभ्यर्थियों के साथ ये हो गया है कि उनको दस परसेंट लग रहा था कि पता नहीं शिक्षा विभाग क्या करेगी, हो सकता है कि बिहार सरकार हमारे लिए कुछ अलग सोचेगी, तो उसी कड़ी को एक ये दस परसेंट को नब्बे परसेंट की तरफ ठेल दिया गया है, धकेल दिया गया है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो जनरली देखा जाता है कि एक बार जो सुप्रीम कोर्ट डिसीजन दे दी, बहुत कम चांस है कि वो अपने डिसीजन में फेरबदल करेगी।
सर क्या लगता है सर कि अपना सारा ये जो है वो सुप्रीम अपना जो जो नहीं कह सकते हैं वो सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से कहवाना चाहते हैं ये लोग?
और निश्चित रूप से यहाँ ऐसा हो सकता है कि बिहार सरकार के संदर्भ में अगर देखा जाए तो अगर ये बात बिहार सरकार खुद कहती तो बच्चों में निगेटिव पॉइंट जा सकता था अभ्यर्थी में कि अगर ऐसा ही था तो मेरा एग्जाम आप क्यों लिए, उसके पहले ही चूंकि गाइडलाइन आ चुका था तो निश्चित रूप से हमको इस एग्जाम से वंचित रखा जाना चाहिए था।
हम्म, हम्म, हम्म,
लेकिन अगर यही बात सुप्रीम कोर्ट अगर कह देती है तो मैं भी बिहार सरकार इस चीज़ से बच जाएगी।
हम्म।
आ, इनका ये हो सकता है कि हमने तो प्रयास किया, सुप्रीम कोर्ट ये डिसीजन दी।
लेकिन मान लीजिए सर वो सुप्रीम कोर्ट ये कहे कि हम ऑलरेडी दे चुके हैं इस पर अपना डिसीजन, तो फिर इतना सर डरने की क्या बात है? सुप्रीम कोर्ट दे दिया तो दे दिया, आप उसे तो मानना सबको पड़ेगा ही।
ये अब कोई हमको लगता है कि ऐसा नहीं है कि कोई इस बात को समझते नहीं है।
हम्म,
मूल बातें यही है कि अपने से ना कह, कहवा करके हम सुप्रीम कोर्ट से कहलवाना चाहते हैं।
हम्म,
डिसीजन अगर बदल जाए तो इससे बेहतर क्या होगा, लेकिन हमको लगता है कि 99% की इसमें निगेटिव, चूँकि अभी तक जनरली जो देखा गया है कि रिव्यू की संभावनाएं बहुत कम रहती है।
हम्म।
मे बी कि अब स्पेशल ही कुछ कर दे तभी ये बदलाव संभव है, नहीं तो मेरे ख्याल से तो मामले मामले ये उलझता हुआ मामला दिख रहा है और बाद में वही जो पहले का डिसीजन है, मैक्सिमम संभावना है कि मे बी वही डिसीजन कंटिन्यू करे।
तो कितना दिन लगभग लटका रहेगा, कुछ ऐसा अंदेशा सर आपको?
ये तो अभी कहना बहुत ही मुश्किल है, मे बी कि आपका पंद्रह दिन में दे दे, महीनों दिन लग सकता है, लेकिन इसके पहले अब आशा ये बढ़ गई है कि नाइन टेंथ एलेवन ट्वेल्थ का रिजल्ट जारी हो सकता है, ये मामला तत्काल आगे बढ़ सकती है।
तो नवीन सर थे और इनका यही कहना है कि अब जो है मामला आगे बढ़ गया है, यानी कि पेच फंसा है अभी, और सुप्रीम कोर्ट न जाने कब सुनवाई करती है। जब सुनवाई होगा, क्लियर होगा, उसके बाद फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का होगा, फिर उसके बाद रिजल्ट के बारे में बात होगी। सर कुछ और कहना चाहते हैं?
हम ये कहना चाहते हैं कि जो भी बीएड अभ्यर्थी है आगे जो होगा वो देखा जाएगा।
हम्म,
आपके लाख सोचने या चाहने से बहुत कुछ परिवर्तन होने वाला नहीं है।
हम्म,
सुप्रीम कोर्ट अब जो चाहेगी दोबारा से वही होगा अंतिम रूप से।
हम्म,
लेकिन आपको बहुत खुशफहमी या बहुत तकलीफ में रहने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म,
आप पहले से भी माइंड मेकअप किए थे, अगर आपके पक्ष में डिसीजन आ जाता है तो बहुत बेहतर है, नहीं तो आपको ये एक दूसरा बात भी समझना होगा कि अभी आपके सामने सिक्स टू एट का एग्जाम है, नाइन टेंथ अलेवन ट्वेल्थ का आपके सामने एग्जाम है, न्यू दूसरी वैकेंसी है जिसका कि एग्जाम का भी लगभग संभावित तिथि तय कर दिया गया है कि दिसंबर फर्स्ट वीक में कभी भी एग्जाम ले लेगी।
हम्म, हम्म, हम्म,
और इस बीच में आप देखेंगे मुश्किल से दो महीने का समय है, इसी बीच में आपका दशहरा भी है, दीपावली भी है, छठ जैसा मुख्य महापर्व है जिसको लेकर के डिस्टर्बेंस की भी संभावनाएं बनी रहती है।
हम्म, हम्म,
अब आपको समझना है कि बहुत सारे नाइन टेंथ में ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनका सिक्स टू एट का भी एग्जाम है, नाइन्टी परसेंट ऐसे अभ्यर्थी हैं। अलेवन ट्वेल्थ में ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनका कि दोनों जगह रिजल्ट की संभावना है, मतलब सिक्स टू एट भी एग्जाम देने की संभावना है, नाइन नाइन टेंथ का भी एग्जाम देने की संभावना है। अब इतने बड़े सिलेबस को इतने कम समय में मेंटेन रखना भी आपके लिए चुनौती है। हम बीएड अभ्यर्थी को कहना चाहते हैं और डीएलएड अभ्यर्थी, वैसे अभ्यर्थी जो सीटेट पेपर टू पास हैं उनके संदर्भ में भी हम कहना चाहते हैं, क्योंकि उनको भी सिक्स टू एट का एग्जाम देना है।
हम्म।
तो इस पचड़े में आप ना पड़ें, जो भी होगा आगे डिसीजन देखा जाएगा। आपको आगे की तैयारी के लिए पूरी तरीके से कमर कस लेना चाहिए।
कमर कस लेना चाहिए और कानूनी पचड़ा है और इसमें जो है समय भी लगता है, लेकिन डीएलएड वाले कैंडिडेट आप धैर्य रखें, आपके, आपका जो है किसी परिस्थिति में कुछ बिगड़ने वाला नहीं है। हाँ, ये हो सकता है कि कट ऑफ थोड़ा ऊपर चला जाए अगर उनको मौका मिले, लेकिन सर कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट में आशाएं कम लगती है। बिहार सरकार हो सकता है कि एक आशा के लिए ही आप लोग के लिए गई हो और हो सकता है उसका सकारात्मक परिणाम भी निकले। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया लाइक शेयर करें, हमारे चैनल Thebihartop को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।